Hello students, good morning. I am Vatika Sinha. Welcome to Vatika English classes. मैं आज आई हूँ क्लास एट्थ के एक पोएट्री को लेके जिसका नाम है Macavity:The mystery cat. इसे लिखा है टी एस एलियट ने। ऑथर का नाम जरूर मेंशन करती हूँ मैं सभी चैप्टर के साथ। आप भी ऑथर के नाम से जुड़े एक दो पॉइंट्स को जरूर देखिए, बुक में काफ़ी हेल्प मिलती है। आप क्लास एट्थ में हैं, अभी बिगिनर हैं, इसलिए टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अभी से आप शुरुआत करेंगे चैप्टर के साथ ऑथर के बारे में पढ़ने के लिए, तो ये आपकी हैबिट में इंक्लूड होगा और ये आपको काफ़ी हेल्प करेगा। जैसे कि क्लास टेंथ में अब नॉवेल नहीं रहा तो क्या होता है, समरी आता है कोई भी चैप्टर का पाँच नंबर आठ नंबर का लिखने के लिए, तो उसमें आपको कोई लाइन पॉइंट मेंशन करना पड़ता है ऑथर के बारे में भी। तो ये सब जानकारी इसलिए मैं दे रही हूँ ताकि अभी आप बिगिनर हैं, क्लास एट्थ एक एज होता है जिसमें आप जो भी चीज़ की हैबिट डालना चाहें आप इंक्लूड कर सकते हैं डेली लाइफ के लिए। क्लास टेंथ आते आते वो चीज़ें आपके लिए बहुत हेल्प करेगी। आज हम लोग पढ़ेंगे Macavity:The mystery cat. इससे पहले class eight, class nine, tenth, eleven, twelfth सभी के लिए मेरे चैनल पर वीडियोस अवेलेबल हैं। आपके लिए, आपके कन्वीनियंस के लिए मैंने एक सेपरेट प्लेलिस्ट बना दी है, क्वेश्चन आंसर के लिए अलग और क्लास वाइज अलग, as well as book wise अलग, ताकि आप इसे कन्वीनियंटली ढूंढ सके, कोई भी प्रॉब्लम ना हो। एग्जाम टाइम में बच्चे ऑलरेडी बहुत फ्रस्ट्रेटेड रहते हैं, उनको ईजिली कुछ भी सर्व करना रहता है इंटरनेट पर, यूट्यूब पर, तो उसके लिए मैंने ये सेपरेट प्लेलिस्ट बना दी है। आज स्टार्ट करते हैं Macavity:The mystery cat. ये एक पोएट्री है, इसको हम लोग आज पढ़ते हैं। सबसे पहले ऑथर ने बताया है, do you have a pet cat? क्या आपने कभी एक बिल्ली को पाला है? पेट मतलब कोई भी जानवर, डोमेस्टिक एनिमल, मतलब जिसको हम घर में पालते हैं। Have you ever noticed anything mysterious about it? क्या आपने अगर पाला है तो आपने मिस्टेरियस, कोई भी रहस्यमयी बात उसमें ऑब्जर्व की है? मिस्टेरी का, मिस्ट्री का मतलब होता है रहस्यमयी, कोई भी मिस्टेरियस बात आपने ऑब्जर्व की है। It is not easy to say whether every cat is a mystery, but Macavity is one for sure. जरूरी नहीं कि सभी कैट या सभी जो एनिमल्स हैं वो कुछ अलग हो, स्पेशल हो, but Macavity of course special था। मैकेविटी एक बिल्ली का नाम है। What is it that makes him a perfect mystery cat? Read the poem and find out. आप इस पोएम को पढ़ें तो आपको पता चलेगा कि क्या इसमें मिस्ट्री था। एक बात ध्यान देंगे, जब मैंने प्रोनाउन पढ़ाया था, grammar section को इंक्लूड किया है मैंने प्लेलिस्ट में, आप उसे जरूर चेकआउट करें, तो मैंने बताया था कि प्रोनाउन जो होता है वो मेल के लिए ही प्रीफर करते हैं और फीमेल के लिए सी प्रीफर करते हैं। और लेकिन इट जो होता है मैंने बताया था नॉन लिविंग के लिए, लेकिन मैंने बताया था कि इट जो होता है वो एक इन्फेंट, नवजात बच्चे, बेबी यानी छोटा बच्चा, या फिर किसी भी एनिमल के लिए हम लोग कैट, डॉग, इन सब चीज़ों के लिए it use करते हैं प्रोनाउन में। लेकिन इस चैप्टर में एज अ प्रोनाउन इस कैट के लिए हम लोगों ने, टी एस एलियट ने ही को यूज किया है। तो आप ध्यान देंगे, मैंने इस चीज़ को बताया था कि कोई भी इन्फेंट, Baby, baby boy, baby girl, या फिर अगर हम लोग जानवर की बात करें तो it basically use होता है। बट अगर हम उस चैप्टर में जेंडर को क्वालिफाई कर दें, जेंडर को रिप्रेजेंट कर दें कि वो जानवर ही है या सी है, तो उसके बाद हम उसमें ही सी लगा सकते हैं। अगर क्लियर हो उसके जेंडर के बारे में तो हम लोग, अ, उसको ही और सी लगा सकते हैं। स्टूडेंट कंफ्यूज हो सकते हैं प्रोनाउन पढ़ने के बाद कि ही को क्यों यूज़ किया गया है, तो ही इसलिए यूज़ किया गया है कि इसमें जेंडर ऑलरेडी क्वालिफाइड था। आइए पढ़ते हैं। Macavity, Macavity cat, he is the hidden paw. Macavity जो कि बिल्ली का नाम है उसके बत-, उसके बारे में बताया गया हिडन पॉ। हिडन का मतलब छुपा हुआ और पॉ का मतलब पंजा। मैकेविटी, मैकेविटी एक छुपा हुआ पंजा। For he is the master criminal who can defy the law. He is the bafflement of Scotland Yard, the flying squad despair. For uh, when they reach the scene of crime, Macavity is not there. अब क्या होता है, इसमें बताया गया कि स्कॉटलैंड यार्ड के लिए जो लंदन की पुलिस है उसके हेडक्वार्टर के लिए जो मैकेविटी है एक बहुत सीरियस इशू बन गया है। बैफलमेंट का मतलब एक पहेली बन गई है, वो कभी भी मैकेविटी को पकड़ नहीं पाते हैं, उसके बारे में बताया गया है। वो उनके निराशा का कारण बना है कि जब भी वो उसे, अ, जहाँ पे क्राइम हुआ उस सीन पर जाते हैं तो मैकेविटी उनको कभी भी वहां पर नजर नहीं आता है। Macavity, Macavity, there's no one like Macavity. He is the broken every human law. He breaks the law of gravity. His powers of levitation would make a fakir stare. And when you reach the scene of crime, Macavity is not there. Macavity जैसा कोई नहीं, इसमें बताया गया है वो सारे लॉ को डिफाई करता है, मतलब सारे लॉ को तोड़ता है। डिफाई का मतलब अवहेलना करना या सारे लॉ को वो जो तोड़ देता है। यहाँ तक कि वो लॉ ऑफ ग्रेविटी, गुरुत्वाकर्षण फोर्स जिसे न्यूटन ने डिस्क्राइब किया था, उसे भी वो फॉलो नहीं करता है। अगर हम लोग देखें तो वो जमीन पर भी है, अगर देखें तो हवा में भी है, वो कभी भी मिलता नहीं है मैकेविटी। और सीन ऑफ क्राइम, जहाँ पे क्राइम होता है वहां पर वो कभी नजर आता ही नहीं है। You may seek him in the basement, you may look up in the air, but I tell you once and once again, Macavity is not there. आप उसे कभी बेसमेंट जमीन के नीचे पा सकते हैं, कभी आप हवा में देख सकते हैं, लेकिन जहां क्राइम हो आप उसे कभी वहां पर नहीं पकड़ सकते। Macavity is a ginger cat. He is very tall and thin. You would know him if you saw him, for his eyes are sunken in. His eyebrow is deeply lined and taut. His head is highly domed. Macavity ginger cat बताया गया है, वो बहुत लंबी, वेरी टॉल है, थिन यानी पतले दु-, पतला दुबला है। और आप उसे जब देखते हैं उसकी आंखें संकीर्ण है, संकीर्ण का मतलब काफी अंदर तक धसी हुई, मतलब आंखें काफी अंदर है। उसके आईब्रो काफी लाइंड है, एक लाइन में है, और उसे देख के लगता है कि वो हमेशा कुछ सोचते रहता है, मतलब मैकेविटी हमेशा कुछ सोचते रहता है, थॉट में घिरा हुआ है, वैसा वो दिखता है। His coat is dusty from neglect, his whiskers are uncombed, he sways his head from the side to side with movements like a snake, and when you think he's half asleep, he is always uh, wide awake, मतलब उसकी कोट काफ़ी गंदी है, उसके विस्कर्स जो है वो भी कॉम्ड नहीं है, उसकी जो हेड है उसके बारे में बताया गया। आपको जब देख के लगेगा कि वो सो रहा है, मैकेविटी सो रहा है, लेकिन वो सोया नहीं रहता है। Macavity, Macavity, there's no one like Macavity, for he is a fiend in feline shape, a monster of depravity. Macavity के बारे में बताया गया है कि वो एक राक्षस है, लेकिन किस रूप में? फेलाइन शेप, मतलब बिल्ली के रूप में वो एक राक्षस को देखा जा सकता है। You may meet him in by street, you may see him in the square, but when the crime is discovered that Macavity is not there. आप उसे गलियों में पा सकते हैं या फिर आप उसे कहीं भी स्क्वायर में देख सकते हैं, लेकिन जहां क्राइम हुआ है उस जगह पर मैकेविटी कभी नजर नहीं आता है। तो ये एक चैप्टर था, काफी इंटरेस्टिंग चैप्टर था। इससे बताने का मतलब था एक बिल्ली के बारे में कि वो किस तरह से कारनामे करके एक जगह से दूसरे जगह चला जाता है, और ही यूज किया गया है बिल्ली के लिए as a pronoun. I hope ये वीडियो पसंद आया हो, एग्जामिनेशन पर्पज से आपके लिए हेल्पफुल रहा हो। इसे काफ़ी मैंने शॉर्ट में बताया है ताकि आपको इससे मदद मिले, आप इसे जरूर पढ़िए। मेरे वीडियोस आते रहेंगे चैनल पर। अगर वीडियो अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए ताकि मेरे अपडेटेड वीडियोस टाइमली आप तक पहुंच सके। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें। Thank you so much.